देश भर में प्रसिद्ध मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा जिले के पांडुरा का खूनी गोटमार खेल आज भी जारी है। इस वर्ष खेल में दोनों पक्षों के करीब 700 लोग हुए घायल। सात वर्ष बाद पांडुरा गांव को जीत हासिल हुई और पांडुरा पक्ष झंडा काटने में सफल रहा। सावर गांव के खिलाड़ियों को हार माननी पड़ी। आपको बता दें, गोटमार खेल मेला में जान की परवाह किए बगैर खिलाड़ी एक दूसरे पर पत्थर बरसाते हैं। चलिए आपको आज इस खूनी खेल की जानकारी देते हैं कि आखिर क्यों इस दिन दो गांव के लोग एक दूसरे के खून के प्यासे हो जाते हैं। गोटमार मेले की शुरुआत सत्तरवीं ई के लगभग मानी जाती है। महाराष्ट्र की सीमा से लगे पांडुरना में हर वर्ष भादो मास के कृष्ण पक्ष में अमावस्या पोला त्योहार के दूसरे दिन पांडुरना और सावर गांव के बीच पलास के वृक्ष की स्थापना कर नदी के दोनों ओर बड़ी संख्या में लोग एकत्रित होते हैं और सूर्योदय से सूर्यास्त तक पत्थर मारकर एक दूसरे का लहू बहाते हैं। आपको बता दें, नदी के उस पार सावरगांव व एक तरफ पांडुरना है। सावरगांव के सुरेश कावले परिवार की पुश्तैनी परंपरा स्वरूप पलाश के वृक्ष को जाम नदी के बीच गाड़ते हैं। फिर पांडुरना पक्ष के लोग अपनी मन्नतों के अनुरूप झंडे की पूजा करते हैं और फिर शुरू हो जाता है पत्थर मारने का सिलसिला, जो शाम तक चलता है। दोनों पक्ष के खिलाड़ी झंडे को कुल्हाड़ी से काटने की कोशिश करते हैं। इस आयोजन के संबंध में किंवदंती से सावरगांव की कन्या और पांडुरना के लड़के की प्रेम कहानी है, जिसमें पांडुरना एवं सावरगांव पक्ष के बीच हुई पत्थरों की बौछारों से इन दोनों प्रेमियों की मृत्यु जाम नदी के बीच ही हो गई थी। संभवतः इस घटना की याद में मां चंडिका की पूजा अर्चना कर गोटमार मेले का आयोजन किया जाता है।